अलमारी खुलती है, पढ़ने के बाद फिर वो अलमारी क्या है, एक बटन दबाने से बंद हो जाती। जो विदेशी भाषा अध्ययन है उस विभाग में एक सम्मेलन जो है आयोजित किया जाता है। जो भी उन्होंने वहां पर बताया, ध्यानपूर्वक छात्र सब कुछ सुनते हैं। प्रणाम, मैं रिहाना यस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे प्रिय विद्यार्थियों जो भी द्वितीय PUC के हैं, मैं आज आपको जो आपके लिए HINDI साहित्य गौरव है, इसके अंतर्गत जो प्रथम सोपान है यानी गद्य भाग, इसका जो आठवां पाठ है YATHRA JAPAN KI, इस पाठ के बारे में जानकारी दूंगी। पहले हम जो ये पाठ को जिन्होंने लिखा है इनके बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। इस पाठ की लेखिका है ममता कालिया। इनका जो जन्म है वो 2 नवंबर 1940 ईस्वी में वृंदावन में हुआ था। इनका जन्म 2 नवंबर 1940 में वृंदावन में इनका जन्म हुआ था। और इनके पिता का नाम विद्याभूषण अग्रवाल यानी विद्याभूषण अग्रवाल था। और इनकी प्रमुख रचनाएं इस प्रकार हैं: छुटकारा, प्रतिदिन दौड़, बेघर, कितने शहरों में कितनी बार आदि, ये सब इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। अब हम जो YATHRA JAPAN KI है, ये जो आपके लिए पाठ है वो एक यात्रा वृत्तांत है, यानी यात्रा के बारे में ममता कालिया ने बताया है, जो कि जापान के टोक्यो विश्वविद्यालय में संपन्न विश्व HINDI सम्मेलन के दौरान मिले अनुभव एवं प्रसंगों को लेखिका ने रोचक ढंग से चित्रित किया है। ये जब वो टोक्यो विश्वविद्यालय गई थी, यहाँ पर जो HINDI सम्मेलन जो यहाँ पर आयोजित हुआ था, जो यहाँ से ये भी वहां पर गई थी, तो वहां के, वहां की यात्रा के बारे में, जो जापान है उसके बारे में, वहां के विद्यार्थियों के बारे में, और जो है वहां उनको जो अनुभव मिला था, ये सारा इन्होंने एक रोचक ढंग, ढंग से इस पाठ में प्रस्तुत किया है। और लेखिका ने जापान के जनजीवन, संस्कृति, जापानियों का कर्तव्य, निष्ठता, शालीनता, Hindi भाषा के प्रति प्रेम आदि विषयों की चर्चा की है। यहाँ पर ममता कालिया जो जापानी लोगों का जीवन है, उन लोगों का जनजीवन यानी उन लोगों का जो जीवन है, उनकी संस्कृति, उनकी सभ्यता और उनके अनुशासन के बारे में, साथ ही साथ Hindi भाषा पर उनका जो प्रेम है, ये सारी बातों के बारे में यहाँ पर इस पाठ में इन्होंने चर्चा किया है। फिर इसमें जापान के तोदायाजी मंदिर, तोदयाजी जो मंदिर है जापान में, उस मंदिर का भी सुंदर वर्णन ममता कालिया ने इस पाठ में किया है। यहाँ पर देखिए, और जो है इन्होंने इस पाठ में जो तकनीकी प्रगति है, जो टेक्नोलॉजी, जो वहां पर जो नई नई टेक्नोलॉजी का जो वहां पर यूज किया जाता है, नई टेक्नोलॉजी जो है उसके बारे में और जापानियों की कर्मनिष्ठता आदि का परिचय देने हेतु इस पाठ का चयन किया गया है। जापानियों की जो कर्मनिष्ठा है और जो है उनका जो अनुशासन है, ये सारी बातों को बताने के लिए इस पाठ का आपके लिए चयन किया गया है। तो पहले यहाँ पर जो है आपका पाठ इस तरह से शुरू होता है। टोक्यो विश्वविद्यालय जो है वहां के यानी विदेशी अध्ययन, जो भाषा अध्ययन है, जो विदेशी भाषा अध्ययन है, उस विभाग में एक सम्मेलन जो है आयोजित किया जाता है। वो जो सम्मेलन है वो ओसाका विश्वविद्यालय में आयोजन किया गया है 2010 ईस्वी में। 2010 ईस्वी में ये एक अंतर्राष्ट्रीय Hindi सम्मेलन जो है, ये एक अंतर्राष्ट्रीय Hindi सम्मेलन था। इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए हमारे देश से यानी भारत से छह लोग जो है वहां पर चुने गए थे। छह लोगों का एक प्रतिनिधि मंडल जो है वो 24 अक्टूबर 2010 ईस्वी को इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानस्थल 3 पर पहुंचा। देखिए यहाँ से भारत से जो है छह लोग इस सम्मेलन में उपस्थित होने के लिए निकलते हैं। यानी वो जब वो निकले थे वो 24 अक्टूबर 2010 था। यानी 24 अक्टूबर 2010 में ये क्या है, यहाँ से नहीं वो अपनी यानी भारत से वे क्या है निकले थे।
और वे इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय जो विमानस्थल है यानी एयरपोर्ट है वहां प्लेटफॉर्म पहुंचते हैं। जो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानस्थल है वो जो है वो विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट विमानस्थल एयरपोर्ट। और जब ये प्लेटफॉर्म नंबर थ्री पर पहुंचते हैं, प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर जब ये पहुंचते हैं तो पता इनको चलता है कि अभी विमान जो है निकलने के लिए आधा घंटा जो है देरी हो गई है। आधा घंटा देर होने की वजह से वो आधा घंटा घंटे के बाद विमान क्या है यहाँ से निकलेगा। तो वे जो ये विश्व का सबसे बड़ा जो एयरपोर्ट था तो उसे वे देखने लगते हैं। फिर वो क्या है विमान में बैठ जाते हैं। वहां पर क्या है बहुत ज्यादा जो सीट्स हैं बहुत ज्यादा ही खाली होने की वजह से आराम से वो क्या है नरीता एयरपोर्ट में वो उतरते हैं। वहां क्या है कस्टम में इनके पासपोर्ट की जांच और इनकी उंगलियों की छाप और बार-बार इनके पासपोर्ट की जांच की गई। इसके बाद क्या है वहां पर जो टोक्यो विश्वविद्यालय के एक अतिथि जो थे प्रोफेसर सुरेश ऋतुपर्ण नमूदार जी, इनको लेने के लिए वहां पर आते हैं। तो वे अपने साथ एक बड़ी सी वैन लेकर आए थे। यहाँ से जो छह लोग गए थे सम्मेलन के लिए, तो उस वैन में बैठ जाते हैं और वहां से 100 मीटर की दूरी से भी ज्यादा फासले पर एक होटल था, वहां पर वो ले जाते हैं। उस होटल का नाम सनपेटियो होटल था, वहां पर इनको इन्हें ले जाते हैं। तो होटल में क्या है इनको जो सातवीं मंजिल में क्या है इनको ठहराया जाता है, इनके वहां पर रहने का इंतजाम किया गया था और होटल में इन्हें सातवीं मंजिल में लेकर गए थे। वहां पर इनको ठहराने का जो इंतजाम हुआ था, जैसे ही वो कमरों के अंदर जाते हैं तो जो बाहर का जो मौसम था बहुत ही ठंडा था। जब वो कमरे के अंदर जाते हैं तो बहुत ज्यादा ही गर्मी थी, यानी जापान के जो भी होटलों के कमरे होते हैं वहां पर क्या है बहुत ज्यादा ही गर्मी होती है, यानी इस तरह से वहां के रूम्स जो हैं बनाए जाते हैं। इसके बारे में ममता कालिया ने बताया है। तो इस गर्मी की वजह से वे सामने जो एक खिड़की थी उसे वो खोलते हैं, तो वहां से जब वो बाहर की ओर नजारा देखते हैं, जब वो खिड़की के बाहर देखते हैं तो सामने एक जीनी जंक्शन स्टोर था।
तो वहां पर सेल लगी हुई थी। फिर नीचे क्या है, कुछ बालाएं साइकिल पर क्या है जा रही थी, कुछ महिलाएं अपने बच्चों को साइकिल की टोकरी में जो गोल मटोल इनके बच्चे हैं उनको बिठाकर क्या है जा रहे थे। इस तरह वहां पर बहुत सारे लोग होने के बावजूद भी बिल्कुल शोर नहीं था। कोई बाजार में जो शोर रहता है, भारत में इस तरह से कोई शोर नहीं है। सभी अपने काम बहुत ही क्या है अनुशासन के अंदर, यानी बहुत खामोशी से वहां पर सब कुछ हो रहा था। फिर यहाँ से जब वो क्या है यहाँ से सुरेश ऋतुपर्ण जी इनको एक भारतीय रेस्तोर जो कि जापान में वहां पर ले जाते हैं। तो रेस्तोर के अंदर पहले जब ये अंदर जाते हैं तो ये एक बड़ा सा ताजमहल की तस्वीर और उसके सामने ऊंट का चित्र था। इसके बाद वहां पर भारतीय जो खाने का सुगंध होती है इस तरह से रेस्टोरेंट में भरी हुई थी। फिर क्या है, उस होटल का रिवाज था कि जो भी वहां पर आता है, यानी सिर्फ वही होटल का नहीं, यानी जापान का एक रिवाज है, जो भी जाता है उनके यहाँ या कोई होटल में तो पहले पीने के लिए गर्म पानी दिया जाता है, उसके बाद मसाले वाली चाय जो कि दालचीनी, काली मिर्च वगैरह डालकर बनाई जाती है। तो इस तरह से उनको जापान के होटल का जो रिवाज है वो था गर्म पानी देने का। तो वो गर्म पानी पीते हुए, चाय पीते हुए वहां पर नाश्ता वगैरह करके, यानी वहां पर जो खूब सारा भारत में जो मिलता है इसी तरह का सारा यानी खाना वहां पर भी था। तो इसको पेट भरकर वे खाने के बाद अब क्या है, इनको टोक्यो विश्वविद्यालय जाना था। तो वहां पर टोक्यो विश्वविद्यालय जाने के लिए जो सुरेश ऋतुपर्ण जी थे वो उनके पद प्रदर्शक बने। फिर वे क्या है, वहां से कुछ जमीन के अंदर से जो रास्ते होते हैं, कुछ ऊपर से, इस तरह के वहां के रास्ते थे, वहां से लेकर इनको क्या है रेलवे स्टेशन पहुंचते हैं। जापान में कदम कदम पर बहुत सारे रेलवे स्टेशन हैं। इस तरह से ममता कालिया कहती है। तो वहां पर जब रेलवे स्टेशन पहुंचते हैं तो वहां क्या है, पहले तो बहुत सारे पैसे रेलवे स्टेशन में जहां पर टिकट काउंटर होता है वहां पर एक मशीन थी, इन्होंने डाला और वहां से इनकी टिकट्स वगैरह क्या है इकट्ठा कर लिया था। तो वहां पर सुरेश ऋतुपर्ण जी इनको बताते हैं कि यहाँ पर पहले टिकट लेने के लिए इस मिशन पर पैसे डाले जाते हैं और तुरंत ही उसकी दूसरी ओर से टिकट को लेना पड़ता है, यानी वहां से उठा लेना पड़ता है। तो इस तरह से उन्होंने बताया था। फिर क्या है, ममता कालिया कहती है कि हर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर एक लाल पट्टियां खींची होती है। जो भी गाड़ियां यानी रेलगाड़ियां वहां पर आती है, ठीक उसके डिब्बे उस पटरी की पास ही रुकते हैं। और यहाँ पर भारत की जैसे धक्का मुक्की नहीं होता, वो आराम से वहां से जो रेल में रहते हैं वे लोग नीचे उतरते हैं और लाल पटरियों के पास जो एक कतार बनाकर दोनों ओर खड़े होते हैं, आराम से क्या है रेल में चढ़ते हैं। ये काम पलक झपकते ही होता है, बहुत जल्दी ये काम होता है। फिर हम लोग उस रेल में चढ़ गए और अंदर बैठने की सीट जो है, जो बैठने के लिए स्थान होते हैं, सीट जो होते हैं बहुत ही कम थे और खड़े होने के स्थान बहुत ज्यादा। तो सब लोग उस रेल में खड़े हो गए। फिर वहां पर क्या है, वो अनुशासन प्रिय थे, बातचीत वगैरह कुछ नहीं थी, खामोशी से सब लोग अपना वहां पर भी काम कर रहे थे। जापानी लोग कुछ तो वहां पर कुछ टाइप कर रहे थे, कोई अपना काम कर रहा था और दो महिलाएं अपना मेकअप सीधा कर रही थी। तो वो बताते हैं कि हमारे रेलवे डब्बे में जिस तरह से सब लोग बातचीत करते हैं, शोर मचाते हैं, धक्का करते हुए अंदर घुसते हैं, ऐसा कुछ नहीं था, सभी बहुत अनुशासन से हो रहा था। फिर वो आगे ममता कालिया कहती है कि वहाँ क्या है, हमारे जैसे भारत में जो हर एक सीट के पास कुछ चित्र बनाए जाते हैं, जैसे कि अंग विकल जो होता है उसका चित्र, और क्या है वहां पर सीनियर सिटीजन्स जो होते हैं बूढ़ों के लिए इस तरह से, महिलाओं के लिए कुछ चित्र होते हैं, ऐसे बिल्कुल नहीं था। वहां पर कुछ ऐसे चित्र बने हुए थे जहां की वहां यानी उस रेल के डिब्बे में कुछ ऐसे चित्र बने हुए थे जो बहुत ज्यादा ही सामान उठाकर खड़ा है उसका चित्र।
और जो बच्चे को लेकर खड़ी है उस महिला का चित्र और बूढ़े आदमी का चित्र और जो है जो बहुत बीमार है उसका चित्र बना हुआ था। और जापानी भाषा भी एक चित्रात्मक भाषा है, इसी में वहां पर लिखा हुआ था। तो वो क्या है, वो इससे स्पष्ट पता चलता था कि जो रोगी है, जो सामान बहुत ज्यादा जिसके पास है, उसके लिए वो सीट क्या है, उसके लिए है। इस तरह से स्पष्ट था। तो यहाँ पर होटल जब ये पहुंचते हैं, बाजार पर जब दृष्टि पड़ती है, वहां के अनुशासन का भी इन्होंने बताया था कि वहां पर जो है जापानी भाषा के साथ हर एक रेस्टोरेंट हो या कोई भी एक शॉप हो, वहां पर अंग्रेजी और चीनी भाषा में भी लिखा होता है। तो इस तरह से जापान के रेलवे स्टेशन और रेलवे डिब्बों में भी क्या है, जो लोग वहां पर क्या है यात्रा कर रहे हैं तो किस किसके लिए वहां पर सीट है और इसके बारे में यहाँ पर वो ममता कालिया बता रही है और बता रही है कि यहाँ पर बिल्कुल धक्का किसी को देना या वहां पर क्या है सीट के लिए या किसी और बात के लिए बिल्कुल वहां पर बातें नहीं होती, बल्कि बहुत क्या है सब लोग अपने कार काम में ही उस रेलवे जो रेलवे डिब्बे में भी अपने कामों में ही वो क्या है तलीन रहते हैं। इस बात को ममता कालिया कहती है। फिर वह आगे कहती है कि हम उस विदेशी अध्ययन सम्मेलन में गए तो वहां पर जापानी छात्र जो है बहुत सारे भरे हुए थे, बहुत सारे जापानी छात्र थे और वो हिंदी में बोलने का प्रयास कर रहे थे। कुछ छात्रों का ज्ञान जो है बहुत ही अच्छा था और वो छात्रा के जो भी छात्राएं थे इनको ममता कालिया के जो भी इन्होंने इनकी रचनाएं हैं उसके संबंधित इनको बहुत सारे प्रश्न पूछ रही थी। तो यहाँ पर ये पता चलता है कि वो हिंदी से कितना प्रेम करती है, हिंदी भाषा से कितना प्रेम करती है। और क्या है, वहाँ पर ममता कालिया जाने से पहले ही वहाँ के छात्र जो इनकी रचनाएं हैं उनके बारे में बहुत सारा जानते हैं और उस पर कुछ प्रश्न भी इन्होंने बनाए थे और उसके संबंध ही इनको प्रश्न पूछा गया था। तो जो तापास टोक्यो यूनिवर्सिटी है उसके निर्देशक प्रोफेसर फूजी तकेशी थे, फूजी तकेशी थे उसके निर्देशक। तो यहाँ पर जब इनसे इनकी मुलाकात होती है तो पता चलता है कि वो भी इन्हीं की कॉलेज में पढ़ चुके हैं। इन्हीं की कॉलेज जो हिंदू दिल्ली विश्वविद्यालय के ही ये भी छात्र थे। तो सुरेश ऋतुपर्ण और ममता कालिया और जो है यहाँ के जो निर्देशक थे फूजी तकेशी, इन तीनों का तिगड़ा सा बन गया था और पुरानी याद वहां पर ताज़ी हो गई थी। अपने कॉलेज के बारे में बातें करते हुए उनकी यादें क्या है, ताज़ी हो गई थी। इस तरह से वो बताती है। वो आगे बताती है कि फिर वहां पर जो है उस विश्वविद्यालय में ये सम्मेलन शुरू होने से पहले वो बाथरूम जाते हैं तो वहां पर क्या है, बहुत सारी जापानी छात्राएं हाथ में और क्या है ब्रश और पेस्ट, यानी टूथब्रश और पेस्ट हाथ में पकड़ी हुई है। तो पता चलता है कि वो कुछ खाने के बाद, जब भी वो कुछ खाती है उसके बाद तुरंत ही वो अपने दांत भी साफ करती है। तो ये सोचने लगती है कि यहाँ पर डेंटिस्ट जो है मक्खी मारते होंगे। तो तभी एक छात्रा ने अपने गाल को दबाते हुए कहा कि मेरा दांत दर्द कर रहा है। तो इसके बाद वे उस सम्मेलन में क्या है, सम्मेलन शुरू होता है और इनका ये जो भी यहाँ से छह लोग गए थे, जब वहां पर उद्घाटन होता है उसके बाद सब लोग अपना परिचय देते हैं तो छात्र वहां पर ध्यानमग्न उनका परिचय सुनते हैं। फिर वहां से दोपहर का जो शाकाहारी भोजन के बाद सुरेश ऋतुपर्ण ऋतुपर्ण और जो है कि जो निर्देशक थे पूजी तकेशी पूजी तकेशी इनको तापास के एक पुस्तकालय ले जाते हैं। वहां पर उस पुस्तकालय में, तापास के पुस्तकालय में कुल इतनी पुस्तकें का एक पुस्तकालय। वहां पर जब पहले अंदर जब जाते हैं तो वहां पर बैठने के लिए बिल्कुल स्थान नहीं है। अलमारी के पास निखट जब जाकर खड़े होते हैं तो इसके बाद क्या है, ये एक बटन दबाने से अलमारी खुलती है और इनके सामने बहुत सारी पुस्तकें आ जाती। जो भी इनको पुस्तकें चाहिए वो पढ़कर उसमें रम कर और जो भी वहां पर लिखना चाहते हैं नोट करके यानी पढ़ने के बाद एक बटन फिर से दबाने से क्या है, पुस्तक वो अलमारी बंद हो जाती है। इस तरह से खड़ने के लिए भी वहां पर बहुत सारी स्थान है। तो और क्या है, यहाँ पर पुस्तकों की भी रक्षा हो जाती है। यानी अलमारी खुलती है, पढ़ने के बाद फिर वो अलमारी क्या है, एक बटन दबाने से बंद हो जाती। फिर बाहर जब आते हैं तो अलार्म क्या है, जताता है कि इनके पास कोई पुस्तक नहीं है। अलार्म वहां पर बज उठता है। अगर कोई पुस्तक वहां से यानी पुस्तक कोई ले ले तो अलार्म बज जाता है, या पुस्तक वहीं पर कोई नहीं लिया है तो वो जताता है कि इनके पास कोई पुस्तक नहीं है।
तो इस तरह से तापास के पुस्तकालय में बहुत सारी किताबों क्या है इकट्ठा है। वो बताती है कि भारत के पुस्तकालय में भी इतनी किताबें नहीं हैं। वहां पर विक्रमादित्य के काल से लेकर जो भी क्या है सिंहासन की जो पुतलियां थी, जो भी वहां पर बातें यानी जो भी वो कहानियां बोलती है, सारी पुस्तकें, बहुत सारी पुस्तकें जो भारत में भी नहीं है, इतनी सारी पुस्तकें क्या है तपास के पुस्तकालय में है। तो उसको वो क्या है वहां पर उस पुस्तकालय को देखते हुए, कुछ पुस्तकों को पढ़ते हुए वे वहां से आती हैं। वहां पर बहुत सारी पुस्तकें उपलब्ध हैं जो भारत में भी नहीं है। यहाँ पर हिंदी, राजस्थानी, अवधी, पहाड़ी भाषा, मैथिली भाषा, ये सारी भाषा की बहुत सारी किताबें इस पुस्तकालय में थी, जो भारत में भी ये क्या है जो पौराणिक किताबें हैं वो नहीं है, ये सारी किताबें यहाँ पर मौजूद थी। तो इस तरह से ममता कालिया जो वहाँ का रेस्टोरेंट हो या होटल हो या वहाँ के जो जापानी छात्र हैं, लोग हैं, जो हिंदी से उनका कितना लगाव है, प्रेम है, उनके अनुशासन के बारे में, जो कि जापानी लोग क्या है बिना बुलाए ही दूसरों की सहायता के लिए वो क्या है आते हैं और उनकी सहायता करते हुए वहाँ से चले जाते हैं और वो बहुत ज़्यादा ही कम बोलते हैं, वहाँ पर शोर वगैरह नहीं है। रेलवे डिब्बों में भी वो अपने काम में लगे रहते हैं, कुछ तो पढ़ते हुए, कोई अपना काम करते हुए। इस तरह से वहाँ का जो अनुशासन है और वो अनुशासन के बारे में ममता कालिया ने वो क्या है ममता कालिया ने बताया है कि जापानी लोग जो हैं वो अनुशासन प्रिय हैं, अनुशासन प्रिय हैं, इसके बारे में भी पता चलता है। और साथ में देखिए यहाँ पर जो वो होटल में जाते हैं, एक रेस्टोरेंट में भी जाते हैं, तो वहां पर भी जो भारत के जैसा ही वहां का भोजन और वहां पर भारत की ही तरह जो भारत में जो संगीत बजता है, तो यानी जो हिंदी संगीत था, हिंदी भाषा का जो संगीत था वो वहां पर चल रहा था। और सामने एक ताजमहल की तस्वीर उस रेस्टोरेंट में और ऊंट की, उसके सामने एक ऊंट की तस्वीर और वहां पर इनक्रेडिबल इंडिया जो लिखा हुआ था। ये सारी बातों से पता चलता है कि जापान के लोग जो हैं वो हिंदी भाषा बहुत ज्यादा ही पसंद करते हैं और वो उनका अनुशासन जो है वो तो बेमिसाल है और उनके मुख पर हमेशा शांति छाई होती है क्योंकि वो हमेशा क्या है कम बोलते हैं। इन सारी बातों से पता चलता है कि जापान के लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा ही अनुशासन प्रिय हैं। अभी मैंने आपको YATHRA JAPAN KI जो आपके लिए पाठ है उसके बारे में यहाँ तक जानकारी दी है। इसके आगे की जानकारी मैं अगली कक्षा में आपको दूंगी। धन्यवाद।